बिहार के मुख्यमंत्री लगातार एक्शन मोड में हैं। अभी पहुंच गए हैं Patna Airport और नए टर्मिनल भवन का जायजा ले रहे हैं। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बड़ी खबर है, CM Nitish Kumar Patna airport पर बन रहे नए टर्मिनल का जायजा लेने पहुंचे हैं, सुविधाओं का जायजा लेने पहुंचे हैं। क्या कुछ बन रहा है आपको बताएं कि जल्द ही इसकी शुरुआत होने जा रही है। इस साल के अंत तक माना जा रहा है कि इसकी शुरुआत की जाएगी, इसका उद्घाटन होगा और उसके पहले सीएम नीतीश कुमार ने इसका जायजा लिया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मुख्यमंत्री के साथ डिप्टी सीएम, दोनों डिप्टी सीएम मौजूद हैं, सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा, और उन्होंने Patna Airport पर जो काम चल रहा है उसका जायजा लिया है और कई सारे निर्देश दिए हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं, तस्वीरें जो निकलकर सामने आई है Patna Airport पे आपको बताएं कि बड़ा टर्मिनल बन रहा है, बड़ा पार्किंग स्थल बन रहा है और इसके साथ ही Patna Airport पर कई सारी सुविधाओं का के विकास को लेकर कार्य चल रहा है। सुविधाओं में विस्तार किया जा रहा है और इसका निरीक्षण सीएम नीतीश कुमार ने किया है। हम आपको बताएं कि Patna Airport पर नए टर्मिनल भवन में पांच एरो ब्रिज बनाने के साथ ही विमानों के लिए छह पार्किंग की भी, भी तैयार की जा रही है। योजना पूरी तरह पर पूरी होने पर पार्किंग की संख्या ग्यारह हो जाएगी। वाहनों के लिए G plus five multi level parking बनकर तैयार हो गई है। फिलहाल एटीसी को नए भवन में शिफ्ट किया जा चुका है। वहीं एयरपोर्ट के अधिकारियों और कर्मियों के लिए प्लस सिक्स बिल्डिंग का भी निर्माण हो चुका है, जिसमें वो रहने भी लगे हैं। हम आपको बता दें कि नए टर्मिनल के निर्माण में एक हजार दो सौ सोलह करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं और निर्माण कार्य की शुरुआत अक्टूबर दो हज़ार अठारह में की गई थी, लेकिन कोरोना संक्रमण की वजह से योजना लंबित हो गई। पुराने भवन को तोड़ने के काम में देरी से शुरू हुई थी और इसकी वजह से योजना प्रभावित हुई थी, लेकिन अब योजना जो है जिस पर काम चल रहा है लंबे समय से दो हज़ार अठारह से ही, अब पूरा हो चला है और इस साल इसका उद्घाटन किया जाएगा। तो नए टर्मिनल भवन के जो एयर Patna Airport पर बन रहा है उसके उद्घाटन के पहले सीएम नीतीश कुमार ने जायजा लिया है, जो निर्माण कार्य चल रहे हैं। और हम आपको बताएं कि यहां पर टर्मिनल के बन जाने के बाद यहां से अंतर्राष्ट्रीय उड़ान की भी शुरुआत हो सकती है, जो खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। तो यहां पर सुविधाओं का विस्तार होगा और बताया यह भी जा रहा है कि Patna Airport से अंतर्राष्ट्रीय विमान भी जो है, अंतर्राष्ट्रीय उड़ान भी मिलेंगे। हालांकि पटना में आपको बता दें, बिहटा में नया एयरपोर्ट बनने की कवायद शुरू हो गई है। वो अंतर्राष्ट्रीय लेवल का एयरपोर्ट बनाया जा रहा है, बड़ा एयरपोर्ट बनेगा। तो ऐसी स्थिति में Patna Airport पर भी सुविधाओं का विस्तार हो गया है। सीएम नीतीश कुमार ने जायजा लिया है और कई सारे निर्देश अधिकारियों को दिए हैं। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।